नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं लोकसभा में अंटार्कटिका विधेयक जो पेश किया गया है। अब बात आती है कि सर क्या अंटार्कटिका जो है पिघल रहा है क्या, इसको बचाने की बात होगी क्या? यहाँ पर कुछ ऐसी ही बातें की जा रही हैं। खैर, पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को बिना किसी देरी के। देखिए, सरकार ने लोकसभा में अंटार्कटिका विधेयक यानी Antarctic Bill जो है वो इंट्रोड्यूस किया है, जिसमें क्या होगा कि अंटार्कटिका में जो यात्राएं, जो visits हैं, जो activities हैं, उनको रेगुलेट किया जाएगा। साथ ही साथ जो वहां पर उस महाद्वीप पर जो लोग मौजूद हैं उनके बीच उत्पन्न होने वाले जो डिस्प्यूट्स हैं उनको रेगुलेट करने के लिए भी ये काम करेगा ये Antarctica Bill. क्लियर? ये जो अंटार्कटिका जो बिल है वो भारत के नागरिकों पर तो लागू होगा ही होगा, साथ में ये विदेशी नागरिकों को नागरिकों के ऊपर भी लागू होने वाला है। खैर, यहाँ पर भारतीय नागरिक तो मुझे समझ में आ गई कि भारतीय नागरिकों पर तो ये लागू हो सकते हैं क्योंकि भारत ही इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। विदेशी नागरिकों पर ये कैसे लागू होगा इसका जवाब मुझे नहीं मिला। खैर देखिए, अक्टूबर 2021 में India extended its support for protecting the Antarctic environment and for co-sponsoring the proposal of the European Union for designating East Antarctic and the Weddell Sea as Marine Protected Area MPS कहा जाता है। एक्चुअल में इसका क्या मतलब है कि अंटार्कटिका में एक एमपीए करके एक एरिया समझा, मतलब कि डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, तो वहां पर क्या है, बहुत ज्यादा मात्रा में ऐसा कह सकते हैं कि जो जीव जंतु हैं अंटार्कटिका पर रहने वाले, उनकी रक्षा के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए यहाँ पर यह प्रोग्राम किया गया है। यहाँ इससे पहले अंटार्कटिका में 100 किलोमीटर लंबे जो हिमशैल है जो बहुत जल्दी पिघल रहा है, उसको औपचारिक रूप से जैसे ग्लासगो जलवायु में जो सम्मेलन हुआ था उसको ग्लासगो नाम दिया गया है, कहीं ना कहीं इसको प्रोटेक्ट करने की भी बात हो रही है। क्लियर? अब यहाँ पर यात्राओं को कैसे रेगुलेट किया जाएगा, देखिए इस विधेयक के अंतर्गत साफ मतलब कि दिशा निर्देश दिए गए हैं। एक परमिट प्रणाली जो है वो इसके अंदर तैयार शुरू की जाएगी, जिसमें क्या होगा कि सरकार द्वारा एक नियुक्त समिति के माध्यम से इस परमिट को जारी किया जाएगा। जिस अगर ये परमिट नहीं होगा तो वही आप अंटार्कटिका में जा ही नहीं सकते, वो चाहे कोई व्यक्ति वैसे ही जा रहा हो या फिर वहां पर कोई रिसर्च के लिए जा रहा हो, तो आपको एक परमिट की जरूरत पड़ेगी। विधेयक के तहत जो है प्रासंगिक अंतर्राष्ट्रीय कानूनों, उत्सर्जन मानकों एवं सुरक्षा नियमों की निगरानी, यहाँ पर कार्यान्वयन तथा अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए अंटार्कटिका शासन एवं पर्यावरण संरक्षण समिति स्थापित करने का भी प्रावधान दिया गया है। क्लियर हुआ? अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात आती है कि खनिज संसाधनों की रक्षा करना। देखिए, अंटार्कटिका महाद्वीप पर क्या है कि बहुत सारे देशों ने अपने अपने रिसर्च सेंटर ओपन कर रखे हैं और वो वहां पर कहीं ना कहीं खुदाई भी कर रहे हैं ताकि उनको लगता है कि यहाँ कुछ ना कुछ मिल जाएगा।
तो इस विधेयक में कहा गया है कि जो ड्रिलिंग है, ड्रेजिंग है, उत्खनन है या फिर खनिज संसाधनों का जो इकट्ठा करना है, उनका भंडार करना है, उनकी पहचान, ये सब एक्टिविटीज जो हैं इनके ऊपर रोक लगाई जाएगी। भाई अब आप सोचोगे क्या दूसरे देश जो कर रहे हैं उनके ऊपर पर, उनके ऊपर प्रतिबंध कर सकते हैं क्या? <laughs> नहीं भाई, हमारे देश वालों के लिए बात हो रही है केवल। यहाँ केवल परमिट के साथ ही कोई वैज्ञानिक अनुसंधान की अनुमति दी जा सकती है, यानी साइंटिफिक रिसर्च की जा सकती है। अगर परमिट मिलेगी तो वो भारत सरकार उसको परमिट देगी, भारत के लोगों के लिए ही है। क्लियर। अब यहाँ पर जो स्थानिक पौधा की रक्षा करना, देखिए इसके तहत क्या है, जो वहां के जो पौधे हैं उनको नुकसान पहुंचाने वाली अगर कोई ऐसी एक्टिविटीज हो रही है तो उसको रोकने का काम किया जाएगा, जिसमें क्या है कि हेलीकॉप्टर उड़ाना या उतारना बहुत आ, मतलब सख्त मना है। पक्षियों को परेशान करने वाला अगर ऐसा कोई काम हो रहा है तो उसको मना किया गया, उसको प्रतिबंधित किया गया। यहाँ तक कि अंटार्कटिका के जो स्थानिक मृदा है या किसी भी जैविक सामग्री को हटाना या ऐसी किसी अन्य एक्टिविटी में लिप्त होना जो मतलब कि वहां के पक्षियों, जानवरों, वहां उनके प्रतिकूल है, तो भैया वो सब चीजें जो है वहां पर उनको प्रभावित करती हैं, तो वो सारी चीजें यहाँ पर बंद की गई हैं, प्रतिबंधित की गई हैं और इसके लिए काफी सख्त कानून बनाए गए हैं। जेल हो सकती है, पैसा मतलब कि जुर्माना लगाया जा सकता है, लगभग पचास लाख तक का इसमें जुर्माने की बात की गई है, दस से बीस लाख, पचास लाख ऐसे जुर्माने इसमें लगाए जाएंगे, ऐसी बात बोली गई है। साथ ही साथ अंटार्कटिका के जो स्थानिक पक्षियों के अलावा अन्य किसी भी प्रजाति के पेश करने पर प्रतिबंध। क्या मतलब इसका? देखिए ऐसे जानवर या पक्षी या पौधे या छोटे-छोटे जो जीव जो अंटार्कटिका के है ही नहीं, अगर वहां पर उससे कोई ले जा रहा है वो एक तरीके से वो प्रतिबंधित है, ठीक है, कोई उनको ले जा नहीं सकता। अगर किसी ने नियमों का उल्लंघन किया तो भैया उसको सजा मतलब कि कारावास, जेल में डाल दिया जाएगा, साथ ही साथ उसको काफी सारा जुर्माना भी पे करना पड़ सकता है वहां पर। ओके, अब बात करें कि भारतीय दूर ऑपरेटरों से संबंधित जो यहाँ पर प्रोविजंस दिए गए हैं, देखिए यह विधेयक जो है वो भारतीय जो टूर ऑपरेटर्स हैं उनको परमिट प्राप्त करने के लिए बाद ही अगर उनको परमिट मिलेगा तो वो अंटार्कटिका में काम करने के योग्य हो पाएंगे। अंटार्कटिका में अभी कुल चालीस स्थायी अनुसंधान केंद्र है, जिसमें भारत के जो है वो Maitri और Bharati शामिल हैं, बाकी जो हो गए वो विदेशों के हो गए यहाँ पर। अब विधेयक का उद्देश्य क्या है, क्या ऑब्जेक्टिव है इस बिल का? एक इसका ऑब्जेक्टिव है कि यहाँ पर एक सुस्थापित कानून तंत्र के माध्यम से भारत की अंटार्कटिक गतिविधियों के लिए एक सामंजस्यपूर्ण नीतिगत ढांचा प्रदान किया जाए कि भारत की तरफ से ऐसा कुछ काम नहीं किया जा रहा जहां पर अंटार्कटिका को नुकसान हो। अंटार्कटिका पर्यटन के प्रबंधन और मत्स्य पालन के सतत विकास सहित भारतीय अंटार्कटिका कार्यक्रम की गतिविधियों को सुविधाजनक बनाना हो गया यहाँ पर इस विधेयक का उद्देश्य है।
अब ऐसे कानून की आवश्यकता क्यों पड़ती है? देखिए अंटार्कटिका संधि की एक प्रावधान, देखिए अंटा भारत ने 1983 में अंटार्कटिका संधि पर साइन किए थे। इसने भारत को महाद्वीप पर उन हिस्सों के नियंत्रण के लिए कानून के एक समूह के रूप में निर्देशित करने हेतु बाध्य किया जहां इसके अनुसंधान स्टेशन है। अब संधि ने चौवन साक्षात्कारकर्ता हस्ताक्षरकर्ता देशों के लिए उन क्षेत्रों को नियंत्रण करने, कानून को निर्दिष्ट करना अनिवार्य कर दिया जिन क्षेत्रों पर उनके स्टेशन स्थित हैं। अब यहाँ पर क्या है, महाद्वीप की प्राचीन प्रकृति का संस्करण। भारत अंटार्कटिका समुद्र के जो जीवित संसाधनों के संरक्षण पर कन्वेंशन हो गया, एक अंटार्कटिका समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण के लिए आयोग जैसी संधियों का भी हस्ताक्षर करता है। दोनों सम्मेलन भारत को महाद्वीप की प्राचीन प्राकृतिक संरक्षण में मदद का आश्वासन देते हैं। क्लियर। अब अंटार्कटिका की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? देखिए वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए भारत सहित कई देशों द्वारा स्थापित लगभग 40 स्थायी स्टेशनों को छोड़कर अंटार्कटिका बाकी निर्जन है, यानी वहां पर कोई रहता नहीं है। अंटार्कटिका महाद्वीप पर भारत के दो स्टेशन, दो रिसर्च सेंटर हैं। कौन कौन से हो गए? एक Maitri हो गई जो 1989 में स्थापित किया गया था शिरमाकर हिल्स में, और एक है Bharati 2012 में स्थापित किया गया था लॉर्सेमैन हिल्स के अंदर, अंटार्कटिका में है ये। भारत द्वारा अंटार्कटिक कार्यक्रम के तहत अब तक वहां 40 वैज्ञानिक अभियान पूरे किए जा चुके हैं और भी काफी देश जो है वहां पर अपने प्रोग्राम चला रहे हैं। अब आपको पता चलता होगा कि ये ग्लेशियर पिघल रहा है, कैसे पिघल रहा है, ये सारी चीजें जो है वो वहां पर रिसर्च हो रहे हैं, उन्हीं से पता चल रहा है। अब रिसर्च अगर यहाँ पर आपको पता चले कि ग्लेशियर पिघलेगा, अगर अंटार्कटिका पिघलता है तो सोचिए कितना ज्यादा पानी जो है वो कितने सारे देशों को डुबा के चला जाएगा। तो यहाँ पर यह काफी ज्यादा चिंताजनक बात बनी हुई है। यहाँ पर अंटार्कटिका सर्कल के ऊपर स्वालबार्ड में हिमाद्री स्टेशन के साथ भारतीय ध्रुवों क्षेत्रों में शोध यानी रिसर्च करने वाले देशों के एक विशेष समूह में शामिल है। देखिए अंटार्कटिका पृथ्वी का सबसे दक्षिणतम महाद्वीप है, यानी सबसे दक्षिण में आता है, यानी ये दक्षिण गोलार्ध में पड़ जाता है। इसका जो क्षेत्रफल है आप यहाँ पर देखेंगे 140 लाख वर्ग किलोमीटर है, यानी चौवन लाख वर्ग मील यहाँ पर विस्तृत है। ये पांचवां सबसे बड़ा महाद्वीप है। भारतीय अंटार्कटिका कार्यक्रम एक बहु अनुशासन तो अनुशासनात्मक बहुसंस्थागत कार्यक्रम है जो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय national centre for Arctic Antarctic and association research के अंतर्गत यानी उसके नियंत्रण में है। भारत ने आधिकारिक रूप से अगस्त 1983 में अंटार्कटिक संधि प्रणाली के ऊपर या कहीं इसके ऊपर साइन किए थे या इसको स्वीकार किया था, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्लियर। तो उम्मीद करता हूं कि अंटार्कटिका संधि से रिलेटेड आपके सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.